निमश्कार स्वागत है अब सबों का कैसे हैं आप सब तो यह लास्ट संडे की वीडियो है मैंने अप्लोड नहीं गया था तो मैं अब कर रही हूं संडे की दिन थोड़ी सी रानक होती है यह चुले कारेबारी बीदे ना यहां पर शांपीवर्ट दोनों रोर्ड के दोनों सेडना क्षेशां में इन कर दिखने में बहुत हैं और मुझे बहुत ही अच्छे लगती है सब चीजे उद्ध तो हमें फूए शांपीवर्ट ने थ तो हम यहां से होते हुए हम पूर्ण ट्राइप लिया जाए तो हम यहां से निकले और हम Cellular cell होते हुए beiterण पार फिर्षरीस, di अम Carbon Scope होते हुए हम 12.00 मावगे निए घूम करके हम घर को आएंगे, ऐसी हमारी प्लानिंग थी, तो हम उसी के लिए कि यहां पर लगता है कुछ कारी क्रम होने वाला था जिसकी तैयारियां चल रही थी तो टूरिस्ट थोड़े कम ही मुझे दिखे और वैसे भी हमारे देश की टूरिस्ट है इंडियन टूरिस्ट ही आते है अचकल क्योंकि फॉरन टूरिस्ट अभी करोना के बाद से दिखाई नहीं दे रहे हैं तो हम यहां से सेलोलर जेल होते हुए हम निकल रहे हैं और जैसे ही हम यहां से निकलते हैं जैसी हम नीचे की और जाते हैं यहां का जो नजारा है बहुत ही खुबसूरत सा बहुत ही सुन्दर सा है क्योंकि समुद्र जो दिखाई देता है ना वहां से रो तो देखिए और क्या बताओ जब मैं यहां से गुजरती हुना जब भी मैं यहां से गुजरती हूं मैं थोड़ी देख लिए जरूर रुपती हूं क्योंकि नजारे बहुत ही अच्छे लगते हैं छोटी-छोटी कश्टियां देखिए रोस आइलेंड देखिए इतनी प्यार यहां जो पानी का जो रंग होता है एक तम नीला वहाथ ही खुपसूरत और यहां यहां पर देखिए कुछ वोट वगेरा है और इस समय यहां पर थोड़ी-बहुत मतलब थोड़ी-बहुत वाटर स्पोड़ वगेरा चल रही है जिसमें जो इंदिन टूरिस्ट आते हैं व अगर हम इसकी सवारी करते हैं तो कितना रोमान चक होगा तो देखिए यह दिखने में इतना ही खुपसरत लगती है तो थोड़ी देरी के लिए हमने नहीं यहां पर मैं रुख गई ताकि मैं नजारों का लुपत ले लू तो यह देखिए बहुत यह लगते हैं अगर देखिए बोट जा रहा है यहां से चोटी सी नाव और ना इस जटी पर मतलब भरे में लोग इन मजारों के लिए और वाटरस को तो जी सवारी करने के लिए लोग बहुत साधा वहां कड़े थे तो हम वहां से निकलते हैं अगी की ओर तो हम यहां से मेरिना पार्क में पहुँच गए हैं अब यहां पर क्या होता है यहां पर एकदम समतल सा यह जो हमारा जो यह जो सड़क है ना एकदम समतल सा है लगबग मुझको नहीं मालूं कितनी लंबी होगी पर हर सेकंड सेटर डेकेट दिन यहां पर और वैसे वीकेंड है तो यहां पर लोगों की थोड़ी भीड लगी हुई है क्योंकि लोग रिलैक्स होना चाते हैं बाहर घर से बाहर निकलते हैं अपने परिवार के साथ ताकि कुछ समय अच्छी तरह से क्वालिट टाइम स्पेंड किया जाए तो यहां पर वैसे मुजि किनारे कितनी अच्छी लग रही है तो हम वहां से होते हुए साइन संटों से निकल गया आगे और हम कार्वन स्कूप की तरब जा रहे हैं इस समय लो टाइड है जिसके विजह से पानी थोड़ा उतरा हुआ है पानी पीछे की और चला गया है जैसे ही हाइट होगा ना पान लोगों को अच्छी फील होती है तो देखिए हम कार्वन स्कूप पहुंच गए है और देखिए वहां के क्राउड को बहुत सारे लोग है बहुत सारे लोग तो मैं तो यह रुकने वाली नहीं और क्यूंकि नजारों को तो हम हमेशा ऐसे देखते हैं तो हम तो हमारा तो प बेटे ने कुछ बनाई है फिश इटालियन और फ्रेंच कुजिन उसन सीखा है तो आप सब हों का धन्यवाद थैंक यू फिर मिलते हैं